इस रमण रेती के कणकण में और सब में आपको एक ही ब्रह्मा का एक ही पर्मात्मा का दर्शन हो जैसे जैसे हमने भगवान की सुरूप को गुरुप कृपा से अपने अनुभाव से अनुभाव किया है यह सारे सुरूप उसी के हैं और एक छोटे सी कण से लेकर की सारा ब्रह्मान यस्य भूमी प्रमांतरिक्षम उतो दरम दिवम्य शक्रे मूर्धानम तसमेजिष्ठाय ब्रह्माने नमा वेद में सयम भगवान ने अपने सुरूप बताए कि द्यूलोक मेरा सिर है यह अंतरिक्षलोक मेरा धड़ है यह प्रिथुलोक यह मेरे चरण है हम सदा ही भगवान की चरण शरण में ही रहते है बस अनुभव हम करे अंतिसंतम न जहाती अंतिसंतम न पश्यती पस्यदेवसे काव्यम न ममार न जेरियती वो द्रिष्टी हमें गुरु कृपा से मिले भगवत कृपा से मिले साधना से मिले कि हम उस भगवत तत्यों को अनुभव कर सके स्वाध्याय सदा भगवान का नाम अस्मन और अपने सरूप में जीन और अपने सरूप में रह करके जो स्वधर में उसका पालन करना ब्रह्मन याधाय कर्मानी संगम त्यक्त्वा करोती अहले प्यतेन सपा पेन पद्म पत्न में वाम भसा ऐसा हमारा जीवन भाई स्वाध्यायस तब आरजवम तब क्या है पथ का विधान है ये जीवन का पथ ऐसा है इसमें काटे है मुसीबते हैं मुस्किले हैं बाधाये हैं प्रतिकूलताये हैं संखर्ष हैं चनोतिया हैं प्रश्न हैं वो भगवान रामकृष्ण के वी जीवन में आए वो गोतम कणाद पानेनी पतंजली के वी जीवन में आए वो सबके जीवन में है वो हमारे भी जीवन में है आपके भी जीवन में लेकिन इन पथबाधाओं से रुकना नहीं है इसको कहते हैं तब तब आपको भी ये घर और परिवार संसार चलाना इतना आसान नहीं है संताने पैदा करना भी इतना आसान नहीं इसलिए जो सदक ग्रियस्त है वो भी परमत अपस्वी है आप अपने आपको ऐसा मत मनना बोलो बाबा जी हम तो ग्रियस्ती है मैंने का किसका क्या मतलब बोलो गिरीवी हस्ती है ऐसा नहीं है भाई अपने आपको गिराओं मत हम हमेशे अपने आपको कोशते रहते हैं ना देखो तप आर्चवं रिशिता रखो जीवन में सहजदा सरलत क्या है सब कुछ वगवान का है अहिंसा अहिंसा का मतरब है सब प्राणियों के प्रति वैरभाव का त्याव सत्य मनसा वाचा करमना जो सत्य है उसी को जीना जूट में क्यों जीएं तो हम सदा प्रसंद रहेंगे वे सबसे बड़ी संपत्यां कहीं है भगवान ने बाकि तुमने सोना चांदी की संपत्य जमिन जादायत की संपत्य ये सब अलगलग प्रकार की संपत्यां ये दैवी संपत कहरे भगवान क्रोध न करने वाले की पास सबसे बड़ी संपत्य होती है क्रोध जिसके पास है उसकी तो सारी संपत्य सारी सारी विद्या सारा वैभव सारा सुख सारी शांति सारा साम्राज्य उसका तो नश्ट हो जाता है जो क्रोध करता है नहीं क्रोध नहीं करना बोध में रहना क्रोधी व्यक्ति कभी सुखी होई नहीं सकता है सोब defending कि जिश्र में जहर घुलजाता है तो मेडिकली भी अब ऐसे किणल से हमारे ब्रेंस अमारे आखों से हमारे डाथ ऊसे हमारे फेपड़ें से मारी हाट से मारी लीवर से मारी किदने छोटा भा सबर ड्रोम त्याग करना, शांती, शांती में चीना, क्रांती के बिना जिया नहीं जाता है, लेकिन क्रांती भी शांती पुर्व करना, भीतर से पौन शांत रहो, भीतर से शांती, बार से क्रांती देखो तुम सोचो कि मैं भीतर से शांत हो गया तो सभी शांत हो जाएंगे हिंदुस्तान यू सोचे कि मैं शांती का उपासक हो तो इमिरान खान भी शांत हो जाएगा उसका तो वही लाज़ थोड़े दिन पहले कि और और करना पड़ेगा भी अंतिम नहीं हुआ उपाए यह तो चलेगा क्रम युद्धत स्वा विकतत्ज्वर हो इसका यह आर्थ है युद्धतों करना पड़ेगा भीतर से ज्वर नहीं होना चाहिए अशांत नहीं होना भीतर से पूर शांती बाहर स सुबह से शाम तक चुगली चाटे में लगे रहते हैं पहले दोश लगाते थे कि महिलाईं बहुत चुगली करते हैं मने आज कोल देखा पुर्ष महा चुगल खोर हो गए त्यागा शान तिरपैशनम दयाभो तेश अलो लुपतम सब के प्रति दया कर हमारी घ्रणा है दुरविचार से दुरभावना से और दुषकर्म से और दुरविचार दुरभावना रखने वाले और दुषकर्म करने वाले उनका धरति पर अस्तित्व ना बचे इसको मोक्ष कहा जाता है उसको तो बहुत देर में समझ में आईगी घर जाके जो मैं बात कह रहा हूँ क्या बोला मैंने ग्रणा किस से हमारी इधर से दुरविचार से इधर दुरभाव से और दुषकर्म से और जो दुरविचार रखते हैं दुरभावना रखते हैं और दुषकर्म करते हैं उनका अंतो होना चाहिए तो धर्मयुद्ध है यही तो देवा सुरसंग्राम है कुछ को अभी समझ मैं कुछ को राजरेतिक द्रिष्टी से भी समझना होगा आर्थिक द्रिष्टी से भी समझना होगा यह बहुत बड़ा दर्शन है दया भूतिशु अलोलूपत्वम और कोई लालच नहीं मार्द्वम भीरचापलम प्रिदुता अबीजी एक दम सरलता सहजता कोमलता प्री देखो भाई हमने तो कि लकीर खीज रखी है जो सास्त्र में कहा है उसको करना है किसी भी कीमत पर डरना नहीं है और जो सास्त्र में निशिद्ध कर्म है उसको किसी भी कीमत पर करना नहीं है इसी को मर्यादा कहते हैं और जो से मर्यादा का पालन करें ओ मर्यादा पुरुशुत्तम ऐसा कर लोगी तो रामराजी आ जाएगा राममंद्री भी बन जाएगा जो करना है उसे पीछे हटना नहीं है जमी सलाम करे आसमा सलाम करे करो ओं काम की सारा जहां सलाम करे करो ओं काम की सारा जहां सलाम करे मिटा दो जुल्म की आधी की तुम फुलाद बनो खाक में मिलकर भी खौम की उलाद बनो तुम्हारे कारवा को नोजवां सलाम करें करो ओं काम की सारा जहां सलाम करें जमी सलाम कर आसमा सलाम करें अपने बच्चों को पराक्रमी भी बनाओ महाराज मैं पिछले दस सालों से देखता हूँ हिंदुस्तान में वीरता को गालियां दी जाती है बहुते वीरता की बात करते हैं तो हिंसक है कुरूर है आतता ही है अरे भाई हमारे भगवान राम वीर है हमारे भगवान कृष्णा भीर है हमारे महाराज जीने तो स्लोग ही बनाए धर्म संस्ताफकम वीरम कृष्णम बंदे जगत कुरू महाराज जीने जब भगवान कृष्णा की स्तोती में स्लोग बनाए हम अमने वीरता को छोड़ दिया अपने बच्चों को बच्पन से सिखाओ तो में वीर बनना है वीर भी बनना है भक्त भी बनना हमें भक्त तो हैं हम सभाव से हैं तो मैं कहा रहा था मार्द्वम्री रचापलम जो सास्त्र में कहा है वैसे जीना है सास्त्र वृद्धिक पग भी नहीं रखना है संस्रुतेन गमय मही माश्रुतेन विराधिसी यही हमारा धर्म उपदेश है वेदोपदेश है अचापला चंचलता नहीं होनी चाहिए कुछ लोग हमेशा इंतन से, मन से, विचारों से संकल्पों से अपने जीवन में दिशाओं से फिजलित होते रहते ना यह दढ़ब ब्रत होना चीए करते को शरीर में भी इंद्रियों में भी मन में भी विचारों में, भावों में संवेदनाओं में, कर्मों में चंचलता नहीं होने चाहिए अहिंसा सत्यमक्रो धस्त्यागांशान तिरपैश्णम दयाभोते स्वलोलुप्त्वं मार्द्वं रचापलं तेजहक््षमा तेज़ स्वीवनना है निस्थेज नहीं होना है तेजहक्षमा झ्षमा वन भाणा ख्षमा वीरस बुषनं बदलानी लेना नै बदलना है स्वयमकुरुस समस्टिक तेजहक्षमाद्रिति शौचम अध्रोहुनातिमानिता भवन्तिसंपदंदेविम अभेजातस्यवारत तेजहस्विवन्ना ख्षमामान बन्ना धैरियवान बन्ना पवित्रता रखना तन मेर मंन में आहारविचार वाणी व्यभार सभाव में सोचम अध्रोह कोई द्रोह नहीं किसीसे, ना द्रोह ना देश्व द्रोह, न माता-पिता से द्रोह अध्रो बहुत बड़ा शब्द है नाति मानिता सब कुछ भगवान का दियावा तो किस बात की मैं मैं अतिविश्य चों मैं इस रिष्ट हों बागे नेक क्रिश्ट है ना यह भाव तो कभी रखना दम्भो दर्पो भिमान अश्य इसके विपरीत यहाशूरी संपत क्या जो जीमन में दुख देते, दंभ दर्प, नहीं है उसका भी अहिंकार करना और है उसका भी अहिंकार करना, दोनु इगत खतर ना, दंभो दर्पो भीमान अश्य, क्रोध पारशमे वचा, क्रोध और पारशिवानी के कठोरता भी ठीक नहीं, अज्यान और अज्यान दितने भी दोश है यह है दुख का कारण, यह है दरितरता का कारण, यह है युद्धों का कारण, यह है विनाश का कारण, यह है इंसा का कारण अज्यान और अज्यान दितने भी दोश है अज्यानम चाविजात अस्या पार्थ संपद मासरी दैवी संपद विमोक्षायनिपंधाया सुरीमता मासचा संपदम दैवी मविजात उसी भारत हम सभी इस दैवी संपद के साथ उत्पन वे यह हमारा सभाव द्यात्मम उच्चते आरतीन हाँ ऐसा जीना है तो यह तो गीता से मैंने थोड़ा अपना मंगल आचरन किया अब थोड़ा योग आचरन कर लेते देखो योग आचरन की विना तो बात बनेगी नहीं मारत भगवान राम भगवान कृष्ण सारे रिश मुनी सारे संथ महत्म सब योगी थे और वो जियान योगी थे कर्म योगी थे हट योगी थे अश्टांग योगी थे जो भी योग के आगे बोल दो योग के साथ सब कुछ है मारत सह योगी थे उपयोगी थे परस परंभाव यंता श्रेह परम अब आप से थे हम सहना आओ तो सहनो परात सम मिलकर के आगे बढ़े औरों को बढ़ाया ऐसे हम सम योगी बने क्या बने बोलो हम जब घर छोड़ा था तब हम बहुत गाते थे इसको अभी भी गाते हैं हो सकता है आपका भी किसी का छुट जाए और अंदर से तो छुटना ही चाहिए अंदर से छोड़ के फिर गर हमें रहा करें कर दो दूर प्रभू मेरे मान में आंधेरा है कर दो दूर प्रभू मेरे मान में आंधेरा है जब से तेरी लगन लगी हुआ मन में सवेरा है कर दो दूर प्रभू कर दो दूर प्रभू इतना बता दो प्रभू मेरे मन्जिल है कहा इतना बता दो प्रभू मेरे मन्जिल है कहा मुझे ले चलो वहाँ जहां संतों का डेरा है मुझे ले चलो वहाँ जहां संतों का डेरा है कर दो दूर प्रभू मेरे मन में आंधेरा है कर दो दूर प्रभू मेरे मन में आंधेरा है तेरे दर्शन के बिना लाखों युग बीत गए आने मिलो प्रभू जी पाउं प्यार जो तेरा है कर दो दूर प्रभू मेरे मन में आंधेरा है कर दो दूर प्रभू मेरे मन में आंधेरा है जब से तेरी लगन लगी हुआ मन में सवेरा है जब से तेरी लगन लगी हुआ मन में सवेरा है ले चलो मुझे को वहाँ जहां संतों का देरा है ले चलो मुझे को वहाँ जहां संतों का देरा है जब हम गुरु शरण में आते हैं तो अपने हृदय में इतनी ग्रायता होनी चाहिए कि गुरु के एक एक क्षण के आश्रे से हमारे भीतर एक गहरा रूपान तरण हो तो मैं कह रहा था यूग आचरण में हमें कुछ न कुछ जीवन में व्यवारीक योग करने का व्रत लेना है मैं हर बार आता हूँ और आप सब को बताता हूँ कि देखो ये देह देवाला है ये शिवाला है ये भगवान का मंदिर है ये भगवान की बात बड़ी सोगात है देह की पुष्टी हमारा अंतिम धर्म नहीं है लेकिन देह की बिना धर्म नहीं धर्म अर्थ काम मोक्षानम आरुग्यम मूलम उत्थ धर्म का संपादन भी इस अधेह से होगा और जो अर्थ जिसे जीवन में परमार्थ से लेकर के सारे हमारे सेवा और साधन संपन्न होती है वो भी सरीर से ही होगा सारे पवित्र संकल पे भी इसे इसे पूरे होगे रुमुक्ष की प्राप्ते भी से देह से होगी मराज मैंने जब योग सिखाना शुरू किया तो सबसे पहले मुझे गालियों का उपहार मिला कि सब साध हूँ तो देह से परे जाने की बात करते हैं तो दंड बैठक लगाता है, सुरण मस्कार कराता है देह को पुष्ट करता है देखो, सरीर से बल्वान बनो देखो, सीधे बैठो अब योग तो करना पड़ेगा दो सी पांच मिनट करना इतना बल्वान होना ची अमारा प्रेफड़ा ट्रेस्परेटी सिस्टम यदी स्टोंग नहीं हुआ तो फिर हार्ट फेलियर, लिवर किड्नी फेलियर, ब्रेन फेलियर ये साब होगा महारा जैसे लिया मैसर टूटनमिंडेज इतनी बिमारिया हैं जो योग नहीं करेगा बिमारियों से मरेगा क्या वोला? बीपियो रखा, शुगर रखा, गैस, काब्ज, डिप्रेशन, इंसाइटी बहुत बिमारियां लोगों को हमारे पुज्य गुरुदेव एक घंटे से जादा प्रती दिन योग करते हैं फिर भ्रमन करते हैं लगबग दो घंटा प्रती दिन योग करते हैं योगी गुरु हैं तुमारे, योगी गुरु हैं हमारे, आपने गुरुजी से दीक्षा तो ले रखिये और गुरुजी की तरह योगी नहीं होगे, तो दीक्षा पूरी फली भूत नहीं होगी ये मैं बता देता हूँ इसलिए गुरुजी ने तो दीक्षा दी है दीक्षा कहते है आचरण को है महाराजी हाँ तो ये दीक्षा मैं दे दे रहा हूँ थोड़ी सी आपको महाराजी मैं दिसंबर और जन्वरी महने में पांच मिनट ये करता हूँ और मुझे पूरा पसीन आने लगता है अभी तो दो मिनट में आ जाएगा क्योंकि अभी तो गर्मी है न थोड़ी तो ऐसे मैं दो मिनट ऐसे पूरा करनान के लगता हूँ अभी तो अभी तो ये एक विनट पी नहीं आमारा, देख में इस पसीनाग आएगा हुआ है यह तो एक मिनट पी नो पांच मिनट ऐसे करते तो दिसंबर में भी पुरा पसिना सुने जगता है गरमा स्नान हो जाता है और तो एक बार देखो हिमालय में बैठावा विक्ति भी ऐसे फे फड़े ऐसे मजबूत होने ही चाहिए सेर और हाथ इधर है तुमारे मजबूत होने चाहिए बतासे की फैक्टी लगा रख्या भेंगते रहते है है बेकार का खोखो करे डोकरा दिन पर भवे मारे ताने बहुत बुरा हल है संब बुढ़े स्वनों तुमको बुढ़ा नहीं होना है शरीर को ठीक रखो सो साल तक ठीक ठाक चलेगा मामला उसके बाद चले जाएंगे दूसरे आजाएंगे दो से पांस मिनटे से करके देखो मारे जो मैं एक मिनट में दो सो बार भी करता हूँ जो मैं तेज स्पीड सी कर रहा ताने एक मिनट में दो सो बार वाली स्पीड है एक मिनट में दो सो बार और फिर एक मिनट में एक बार स्वास पर आता हूँ इससे हार्ट रेट वेरिबिलीटी बीपी की शूगर की सब एक तमाजात यह है माराजी आपने पशीना उड़ा पुछा तो देखो यह पशीना तो अभी आई गया ना पूरा पूरा शरी से आरा अगला कपाल भाती रूज किया करो भाती बाती के रोग हो रखे एक कपाल भाती करो हमारे पुझे पुण्यानजी महाराजी एवी सच में हमारे खाली निरंजरी अखाडे के आचारे महामड लेश्वा निवो देखो तो अखाडों में पाद गरिमा उनमें भी अलग प्रकार का डिसिप्लीन होता है लेकिन हमारे पुझे पुण्यानजी महाराजी एक सच्चे स्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ट वेदवीत आत्मवीत हमारे सन्यासियों और वो रमंडेती में इस उत्सव में पहली बार आये उनका एक बार हम पूरे रमंडेती परिवार के और से अभिनादन करते हैं कुझे महाराज श्री के कुरаны जीके अनुक्रह से हमको कितने संत महापुर्शों का दर्शन बिलता मैं तो को संतों के दर्शन मात्र करने से अलग प्रकार की brain की programming होती है ये सब जो बुरे लोग है न उनके दिमाग की फिर दिमाग के बाद दिल की उनके फिर कर्म आचरन पूरा न एक गलत programming हो जाती है संतों का दर्शन करने से हम lower conscious से हार conscious में चले जाते हैं दो हमारे जीवन के mode है से मोबल में तो कई mode होते न flight mode है silent mode है ये mode है वो mode है हमारे जीवन के दो बड़े mode है एक है lower conscious क्या है बोलो एक है higher conscious divine conscious बोलो उसको हिंदी में इसके बहुत शब्दे एक है निम्न चेतना क्या है बोलो और दूसरी है आत्म चेतना क्या है बोलो गुरू चेतना क्या है दिव्य चेतना वेद चेतना ब्रह्म चेतना तो एक निम्न चेतना से हम गुरू चेतना में आत्म चेतना में रिशी चेतना में ब्रह्म चेतना में वेद चेतना में प्रतिष्ठित हो जाते ये है साधू के दर्शन करने का लाब इसलिए का साधू नाम दर्शनम पुन्यम साधू नाम दर्शनम पुन्यम तेर्थ भूता ही साधवह काले नफलती तेर्थ सद्या साधू समागमा लेकिन साधू के पास आए तो जो साधू करेगा उन करना पड़ेगा हमसे फ्रेम करते हो की नहीं करते हो हमको लाइक करते हो की डिसलाइक करते हो जोर से बोलो तो जो लाइक करते हैं तो जो हम करते हैं उसको तुम भी करो ऐसे बाद बढ़े की बाद जिससे यारी है उसके कुछ तो उसके साथ-साथ करना पड़ेगा ना जिसके पास जाओगे, वो अपना जैसे करवाएगा, तो हम हमारे पास आए, तो हम तो योगी हैं, तो योगतु करना पड़ेगा, बोलाधार सिस्सरार्तक अश्टा चक्रानवत द्वारा देवा नाम पूरा योद्या, ये देहत दिवाले बन जाएगा, सच में, ये, रोज दस बंदर मिनट किया करो, कोई दवाई गोली की जुर्दनी पड़ेगी, ये बहुत जबरदस्त है, फिर इतना पेठ हलका हो जाएगी, अंदर भी चला जाएगा, फिर अगला प्रणायम है, बाई अभ्यंतर संभ विर्तर देश काल संख्याभी परिदिष्टह द होगा ना, अभी नहीं होगा, पहले हलका कर लो, फिर होगा, फिर वो, जो हम घुमाते हैं न, वो तो अगली उसको तो प्राणायम ने कर तो, क्रिया है एक, उसको बोलते हैं, नोली क्रिया, क्या बोलते हैं, वो भी घुमेगी ऐसे, देखो, अब तम्हारा भी फेटवा घुमेगा, बाबाजी, अबी तो फूरा ट्रैफिक जाहम है,